Hello children, welcome to your EVS video class. Children, you know that we have just started chapter 7 of your EVS book. आपकी EVS book का हमने chapter 7 just start किया है. पिछले वीडियो में मैंने आपको उसका introduction दिया था. उससे पहले हम chapter 6 complete कर चुके है. Chapter 6 की सारी exercise हमने पूरी कर ली है. और I hope you have completed the work also. Children, do complete your work in time. Do not keep your work pending. आप कल के लिए मत छोड़े कि कल कर लेंगे, परसो कर लेंगे. ऐसे आपका work बहुत pile up हो जाएगा. तो सारा काम अपना time पे अप करते रहे है. ये जो chapter है, places of worship. जैसा मैंने आपको introduction में बताया था. कि ये chapter है related to the buildings, the structures, the places, where we go for. devotion, where we go for doing our prayer. जहां हम प्राथना करने जाते हैं, जहां हम अपना devotion के लिए जाते हैं. To show our act of devotion, अपनी भक्ती दिखाने के लिए जाते हैं. उससे related है आपका ये topic. इसमें मैंने जैसा आपको बताया था, कि हमारा जो देश है, वो एक democratic country है. मैंने एक word use किया था, democratic. जहां पर अभी king, queen ये सब नहीं होते हैं. जो भी हमारे rulers हैं, they are elected by us. जिनको हमने elect करके हम लाते हैं, election के द्वारा हम उनको लाते हैं, vote करके लाते हैं. और इसी लिए यहां पर जितने भी जो लोग हैं, हमको इतनी freedom हैं, कि हम किसी भी religion को follow कर सकते हैं. किसी भी धर्म को हम follow कर सकते हैं. कोई restriction नहीं है. जिसको जो धर्म अपनाना है, जिस धर्म में believe करना है, जिस धर्म को follow करना है, वो हमें permission है. हमारा country एक secular country भी है. secular का मतलब होता है, एक ऐसा देश जहांपे सभी religion को equal respect दिया जाता है. सभी religion को equality है, मतलब किसी भी धर्म के साथ भेदभाव नहीं किया जाता है, कि वो धर्म superior है और ये धर्म inferior है, ऐसा नहीं है. सभी धर्म समान है, सभी धर्म equal है, सभी धर्म को equal respect दिया जाता है. It's a secular country. तो हमारा country वर्ल्ड का एक biggest democratic country है और एक secular country है, जहां everybody is free to follow any religion and all religions are equal. सभी धर्म हमारे लिए समान है. और हमारा एक देश एक ऐसा देश है, जहां पर वर्ल्ड के almost सारे religions को follow करने वाले लोग पाए जाते हैं. ऐसा बहुत कम ही कोई देश होगा, जहां पर इतने सारे religions को follow करने वाले लोग रहते हैं. हमारे इंडिया में आपको हिंदूस भी मिल जाएंगे, मुस्लिम्स मिल जाएंगे, सिख हैं, क्रिस्चिन्स हैं, पार्सीज हैं, जैन्स हैं, बुद्धिस्ट हैं. बहुत, मतलब जितने भी famous, जो major religions हैं हमारे country, world के major religions, not only country, world के major religions हैं, उनको follow करने वाले लोग हमारे country में मिलेंगे. जैनिगे, all, all major religion हमारे देश में मिलता हैं. हमने start किया था बात करना, हिंदोईजम को लेगे, सबसे पहले हम हिंदोईजम की बात की थी, because ये world का सबसे ancient religion माना जाता है, हिंदोईजम इस वर्लस most ancient religion, सबसे पुरातन, सबसे पुराना अगर को religion है, तो वो है हिंदोईजम, स सबसे एंशेंट माना गया इसको, कोई भी धर्म इतना पुराना नहीं है, जो बुद्धिजम है, जो जैनिजम है, जो जैन और बहुत धर्म है, वो भी हिंदु धर्म में से ही, से ही, what do you call, का ही पार्ट है, it has bisected from Hinduism, जैन धर्म भी Hindu धर्म से ही निकला है, और बुद्धिजम भी Hindu धर्म से ही निकला है, तो oldest religion world का है, वो Hinduism है, Hinduism is the ancient religion of the world, yes, पूरी दुनिया का सबसे पुराना धर्म है, इसके बारे में मैंने आपको बताया था कि कुछ points मैं आपके लिए लिख देती हूँ, ताकि आपको याद रहेगा, एक और चीज़ बताऊंगे, मुझसे some people were asking, कि जो आप points बोर्ड पर लिखती हैं, क्या वो भी copy म में लिखना है, जी नहीं, बिल्कुल नहीं लिखना है, वो आपको समझाने के लिए लिखा जाता है points, आपको अपनी EVS के notebook में सिर्फ exercise वाला जो मैं करवाती हूँ, वो लिखना है, only exercise you have to write it in your EVS copy and not the points that I write, वो points में आपको समझाने के लिखती हूँ, आप उसका screenshot लेके लिखना, you have to just read, you have to just understand those points, okay. So, the people who follow Hinduism are called Hindus, उनको Hindus कहा जाता है, Hinduism is the oldest religion of the world, in fact Hinduism is not a religion, ऐसा बोलते हैं कि Hinduism religion नहीं है, Sanatan is the religion, Hinduism is the way of life, कैसे किसी व्यक्ति को, किसी इंसान को, किस तरह से life जीनी चाहिए, वो इसमें सिखाया जाता है, Hinduism में बताया जाता है, how to lead a life, how to lead a power, एक pious life, एक पवित्र जीवन कैसे जीना चाहिए, या एक proper life कैसे जीनी चाहिए, वो Hinduism में बताया जाता है, religion is Sanatan, but since it is written Hinduism, we will call it Hinduism only, in the book it is written Hinduism, अच्छा, Hinduism में हमने जाना कि there is place of worship, place of worship, क्या है, temple, Hinduism का, Hindus का place of worship है, temple, Hindu लोग temple में जाते हैं, prayer करने के लिए, not only for performing prayer, all religious rituals होते हैं, जो activities होते हैं, उसके लिए भी temples में जाते हैं, घर पे भी कराते हैं, of course, लेकिन basically they prefer going to temples for their religious rituals, जैसे कि यग्य कराना है, कोई अनुष्ठान कराना है, कोई अभिशेक कराना है, तो उसके लिए मंदिर में जाते हैं, कोई religious ceremony हैं, उसके लिए भी मंदिर में जाते हैं, कुछ लोग जो मुंदन सर्मनी होते हैं, उसके लिए भी मंदिर में ही जाके करवाते हैं, मुंदन मतलब जो hair shave कराते हैं, बेबी का जो छोटा बच्चा होता है, फिर उसके जो सिर के बाल होते हैं, जो first time shave कराते हैं, that is called मुंदन, तो मुंदन के लिए भी लोग टेंपल में जाते हैं, उसके अलावा कभी शादी भी होती हैं, कुछ लोगों के शादी भी टेंपल में होती हैं, उसके अलावा बाकि जो religious activities होती हैं, जो पुझा अनुस्थान होते हैं, वो भी उसके लिए भी मंदिर में जाते हैं, apart from their daily prayer, कुछ लोग daily temple में जाते हैं for praying, तो temple is their place of worship. Now we'll talk about temples, temple जैसा मैंने आपको बताया था, कि place of worship जो होते हैं, उनका वो जो building होती है, वो normal हमारे घर से बिलकुल अलग होती है, जिन घरों में हम रहते हैं, जिन flats में हम रहते हैं, या bungalows में रहते हैं, या एक duplex में रहते हैं, या simple house में रहते हैं, उससे बिलकुल अलग होता है place of worship, उसका शेप, उसका डिजाइन अलग होता है, for example, जो टेम्पल्स होते हैं, उनमें शिखर होता है, क्या होता है, शिखर, मैं ऐसे एक रफ सा बना के बता रही हूं, जैसे उसमें जन्टा जिसा नगा हुआ है, जितने भी टेम्पल्स होते हैं, उनमें ऐसा कौन जैसा बना होता और जितने भी ancient temples हैं, पुराने जमाने की जो temples हैं, जो kings लोगों ने बनाये थे, especially of south India, जब आप south में जाएंगे, उन मंदिरों के, उन temples के शिकर और उचे उचे होते हैं, और उनके उपर god and goddesses के बहुत सारे images बने होते हैं, sculptures बने होते हैं, मूर्तियां बनी होते हैं, पूरे म मंदिर के शिखर तक बना होता है, फिर उसके उपर, शिखर के उपर कुछ कलश होगा, या तुरुशूल होगा, और ज्यादा तर मंदिर के में pillars होते हैं, for vibrations, मतब उसके मैं structure की बात कर रही हूं, maximum temples में, maximum temples में, you will find a hall, एक hall होता है, गोपुरम होता है, entrance होती है, एक गर्भग्रह होता है, जहां पर idol रखा जाता है, या जिस भी god या goddess का temple है, उनका idol रखा होता है, या उनका symbol रखा होता है, symbol इसलिए बोल रही हों कि जरूरी नहीं है कि हर जगा god या goddess की image ही हो, for example, Vashno Mata Shrine, तो वहाँ पर जरूरी नहीं है कि माता का देवी या goddess का idol रखा है, वहाँ पर three stones के form में है, जिसे हिंदी में हम पिंटी बोलते हैं, वैसे ही शिव, god शिव है, जरूरी नहीं है कि उनका idol हो, उनकी मूर्ती हो, उनका एक shapeless जो form है, निराकार सरूप, जिसे शिवलिंग बोलते हैं, शिवलिंग के form में हो सकते हैं, तो अलग-अलग god and goddesses से related, अलग-अलग temples होते हैं, मतलब particular god के अलग-अलग temples हो सकते हैं, या एक ही temple में अलग-अलग god and goddesses के areas हो सकते हैं, कोई-कोई temple ऐसा होता है, जिसमें सभी भगमान के, सभी god या goddesses के images होते हैं, अलग-अलग जगा पे, कोई-कोई temple ऐसा होता है, तो तो डिपेंड करता है और फिर हम उस टेंपल को उसी नाम से जानते हैं तो विश्वनाथ टेंपल जो आपके वारनसी का बहुत ही फेमस टेंपल है तो विश्वनाथ टेंपल है तो में जो डेटी है जो में गौड है वो शिव है तो शिव के नाम से जाना जाता है अगर हम भैरवनाथ टेंपल बोलते हैं, तो वहाँ पर जो में गौड है, जो में डेटी है, जो में आइडल है वो श्री भैरवनाथ जी का है, तो ऐसे ही अलग-अलग जो मंदिरों का नाम उनके वहाँ के गौड या गौड़िस के एकॉर्डिंग ही रखा गया है, अगर तो डिपेंड करता है कि वह पर्टिकुलर टेंपल किस गौड या गौड़स का है और उसी के गौडिंग उस टेंपल का नाम रखा जाता है, यह हिंदोईजम के बारे में हम बात कर रहे हैं, फिर मैंने आपको नेचर वाली बात तो मैं आपको पिछले वीडियो में एक्स् पिछले वीडियो में अगर आपने देखा होगा तो और याद होगा तो सिर्फ देखने से नहीं होता आपको अगर याद होगा तो तो जैसा मैंने बताए कि प्लेस ऑवर्शिप का जो स्ट्रक्चर है वो भी बहुत इंपोर्टन होता है और एक कॉमन जो चीज होती है वो ह हो सकती है ठीक है तो यह हम सिर्फ टेंपल की बात कररें हैं उसके इलावा बात करेंगे हम हिंदुईजम में चा बात कर रहे है तो सब लिजन पर जब आएंगे तो यह points हम discuss करेंगे ही pilgrimage site जिसको हम बोलते हैं तीर्थ स्थान pilgrimage जो तीर्थ होता है अब तीर्थ क्या होता है इसको भी मैं explain करते हूँ पहले ये मैं erase कर दू सभी religions में सभी religions में कुछ-कुछ places ऐसे होते हैं सभी religion में कुछ ऐसे places होते हैं कुछ ऐसे city हो सकता है कुछ ऐसा village हो सकता है जो बहुत पवित्र माना जाता है जो बहुत holy माना जाता है बहुत sacred माना जाता है तो वहां पर लोग सूचते हैं उस प्लेस से रेलेटेट कोई स्टोरी हो सकती है, उस प्लेस से रेलेटेट कोई इंसिदेंट हो सकता है, उस प्लेस से रेलेटेट कुछ भी ऐसा पॉइंट हो सकता है, जिस कारण से वो प्लेस, वो सिटी, वो विलेज जो है, वो होली माना जाता है या सेक्रेड माना जाता है it may have some story related to some ancient thing it may have something related to religion कुछ ऐसा वहाँ पे कोई ऐसा incident हुआ होगा कुछ ऐसा चीज उस place से जुड़ा हुआ होता है जिसके वज़े से वो place को हम बहुत पवित्र मानने लगते हैं फिर ये क्या होता है कि हर religion में ये चीज होती है तो वहाँ पर उस religion को follow करने वाले लोग उस place पर visit करते हैं उस place पर जाते हैं वहाँ पर once in a lifetime जाना चाहते हैं जिंदगी में एक बार तो जाना ही चाहते हैं बार बार जाना को मिले तो बहुत अच्छी बात है लेकिन जिंदगी में अपनी life में वो एक बार इन जगहों पर जाना चाहते हैं to show their devotion और उन ऐसा they feel कि वहाँ जाने से they will feel better उनकी problem solve हो जाएगी या just for devotion ऐसे हर religion में कुछ places होते हैं that place can be city, can be a village, can be a particular area in a particular city तो इसको हम बोलते हैं pilgrimage site तो हिंदुजम में ऐसे बहुत सारे pilgrimage site हैं ऐसे बहुत सारे तीर्थ स्थान हैं पर major जो है वो four हैं चार धाम जिसको बोलते हैं four धाम four major pilgrimage sites हैं बद्रिनाथ, किदारनाथ, जगनाथ और गंगासागर ये four major pilgrimage sites हैं बद्रिनाथ धाम, किदारनाथ धाम और गंगासागर और जगनाथ पुरी जी ये चार धाम माने जाते हैं लोग सोचते हैं कि अपनी lifetime में एक बार तो हम जरूर इन जगहों पे हो ले ज़्यादा जो ये बद्रिनाथ, किदारनाथ हैं ये जो है उत्रा खंट में है किदारनाथ और बद्रिनाथ का नाम बहुत कॉमन है आपने सुना होगा किदारनाथ is related to God Shiva and बद्रिनाथ is related to God Vishnu जगननाथ जगननाथ धांपु जगननाथ पूरी is related to Lord Krishna जिनका नाम जगननाथ भी है उसके पर गंगा सागर जो है गंगा सागर is a place where river Ganga falls in Bay of Bengal जो हमारी जो गंगा रिवर है गंगा नदी जो है जो आपके बनारस में भी फ्लो करती है ये बहते बहते बेंगाल की तरफ जाती है और वहाँ पर Bay of Bengal बंगाल की खाड़ी जो एक है समुद्र है उसमें जाके वो मिल जाती है तो जिस जगह पर गंगा नदी बंगाल की खाड़ी में मिलती है वहाँ पर गंगा सागर बनता है और यह भी एक pilgrimage site है लोग यहाँ भी जाते हैं इसके अलावा Hinduism में और भी बहुत सारे pilgrimage site है जैसे की द्वारकाधीश जो की गुजरात के द्वारका में है जहां पर Lord Krishna जहां के राजा कभी बने थे मतुरा है वरंदावन है और काशी जो हमारा वारानसी है इसको भी एक holy city माना जाता है जैसे मैंने आपको पिछले वीडियो पे बताया था वारानसी is considered as the spiritual capital of India it is called city of temples तो लोगों का एक wish होता है जितने भी हिंदूस होते हैं उनका एक wish होता है कि once in a light time they visit काशी they should come to वारानसी और यहां के नदी में यहां के holy river में एक dip ले नदी में एक बार स्नान कर ले नहा ले गंगा रिवर में काशी में एक बार आने का सभी हिंदूस का एक dream होता है कि एक बार काशी visit कर ले काशी मतलब वारानसी तो यह इस place का भी बहुत importance है इसको कहा जाता है वा सबसे पुराना शहर है it is the oldest city of the world your वारनसी is the oldest city of the world मतलब इस शहर का नाम पुरानों में भी है बहुत ancient books में भी इस शहर का नाम है so we are lucky that we are staying in this city and यहां पर बहुत सारे god and goddesses के temples है आपको पता है विशुनाथ temple का नाम तो मैंने कई बार लिया यहां पर भारनाथ temple है तुलसी मानस मंदिर है फिर उसके बाद जितने भी घाट से वहां पर तरह तरह के temple से संकता माता और और भी बहुत सारे भारत माता temple I don't remember the names but maximum बहुत सारे temples है यहां पर जबेशोर में और पिलग्रिमाज साइट की तरह तीर्थ की तरह ही है जहां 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 जोतिर लिंग जिनको बोलते हैं elastic जिस जज़गा पे है वो हिंदुस के लिए प्लेग्रिमेंज सάट माना जाता है चाहे वो रामेशवर मेश्वरम हो चाहे सोमनाथ हो चाहे तो यह सारे भी एक तरह से holy places मानने जाते हैं, तरंबकेश्वर हैं, यह सब महादेव जीस हैं, जो तरलिंग जो टेंपल हैं, वो सब लौड शिव से related हैं, तो यह सारे sacred temples या sacred place मानने जाते हैं, holy places मानने जाते हैं, and Hindus, they want to visit these places once in a lifetime, तो यह हमने बात किया, Hinduism में, तरह तरह के pilgrimage site का, temples का, now moving on to the holy book, जिसे कहते हैं, पवित्र ग्रंथ, Hindus का holy book है, भागवत गीता, आपने नाम सुना होगा, भागवत गीता, यह Hindus का, एक holy book है, एक पवित्र ग्रंथ है, ऐसे तो रामायन और महाभारत भी है, यह epics है, epics का क्या मतलब होता है, epics मतलब, महा काव्य, बहुत लंबी poetry, बड़ी, बहुत ही long poetry, उसको बोलते हैं, epic, तो रामायन और महाभारत दे आर epics, long poetry के form में है, stories के form में भी यह दोनों books available है, और वैसे main जो हमारा sacred book है, holy book है, वो है भागवत गीता, भागवत गीता क्या है, भागवत गीता है, इसमें, जब महाभारत का लड़ाई हुआ था, वार हुआ था, महाभारत का जब वार हुआ था, उस वार के starting में, उस वार के start होने के, जिस दिन start हुआ था, उस दिन, जो अर्जुन थे, one of the brothers of Pandavas, Pandavas जो brothers थे, उन में से एक थे अर्जुन, he became confused, and he did not want to pursue war, वो जुद्ध नहीं लड़ना चाहते थे, तो Krishna ने उनको कुछ explain किया था, Krishna ने उनको उपदेश दिया, तो उनने कुछ समझाया था, तो इसमें teachings हैं, Lord Krishna की teachings हैं for Arjuna, ऐसा बुला जाता है, लेकिन वो teaching सिर्फ Arjuna के लिए नहीं है, it is for everybody in the world, दुनिया में जितने भी लोग हैं, उन सब के लिए वो teaching है, वो किसी religion से related नहीं है, जो आसा हम बोलते हैं कि भागवत गीता हिंदूस का sacred book है, holy book है, लेकिन उसके अंदर जो teaching है, वो किसी particular religion के लिए नहीं है, everybody or anybody can follow those things in his or her life, उसमें जो कुछ भी लिखा है, उसे दुनिया का कोई भी person अपनी life में follow कर सकता है, वो किसी भी religion का हो, किसी भी religion में belief करता हो, पर भागवत गीता कि जो teachings हैं, it is applicable to all, सब के लिए है वो, इसी लिए इसको holy book consider किया जाता है, where Lord Krishna is teaching, he is preaching, excuse me, to Arjun, but though he was preaching Arjun, though he was teaching Arjun, but the message that he conveyed, जो उन्होंने उपदेश दिया है, गीता में, that is for everyone, Ramayan क्या है, Ramayan is the story of Lord Rama, and his brother, and his war with Ravan, जो Rakshas Ravan थे, थे इसलिए बोल रहे हूं कि he was a very knowledgeable person, तो Ram और Ravan की story है, और इससे भी beautiful message मिलता है, इस story से, कि family कितनी important है, और अच्छाई की जीत और बुराई की हार का message देता है, Ramayan, और किस तरह से family का support important होता है, वो भी इसके थू हमें पता चलता है, so this is also one of the holy books of Hindus, Ramayan. Then Mahabharat, Mahabharat is story of Kauravas and Pandavas, they are cousins, Kauravas and Pandavas, क्या थे, cousins थे, Kauravas were hundred brothers and Pandavas were five brothers, और इनकी story है, इसमें Mahabharat की story है, किस तरह से greed जो है, वो नुकसान पहुँचाता है, लालत से कितना नुकसान हो सकता है, या arrogance से कितना नुकसान हो सकता है, घमण से कितना नुकसान हो सकता है, anger से कितना नुकसान हो सकता है, वो लेसन हमें महाभारत से सीखने को मिलता है किस तरह से गुस्सा इंसान को बरबाद कर सकता है मतलब गुस्से में आदमी अपना कितना नुकसान कर सकता है या फिर घमंड में, एरोगेंस में, एटिटूड में आदमी अपना कितना नुकसान कर सकता है लालच में आदमी का कितना बुरा हाल हो सकता है वो सारा मेसेज हमें मिलता है महाभारत से महाभारत में ये टीचिंग मिलती है कि कभी बैमानी नहीं करनी चाहिए चीटिंग नहीं करने चाहिए बहुत अधिक गुसा नहीं करना चाहिए और घमंड तो बिल्कुल नहीं करना चाहिए ये सारी टीचिंग समको मिलती है महाभारत से सारा मेसेज हमें मिलता है महाभारत से मतलब ये दोनों बुक्स जो हैं वो हमें life का lesson सिखाती है जिन्दिगी का में बहुत बड़ा सबक सिखाती है कि हमें क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए तो ये दोनों ही बुक्स जो हैं तीनों बुक्स जो हैं they are considered sacred but holy book is भागवद गीता जैसे court में जो जिसे का कचहरी जिसको ते court बोलते है वहाँ पर भी गीता रखी जाती है to swear upon कसम खाने के लिए बोलते हैं कि ये हिंदूों का पवित्र ग्रंत है तो इस पर हाथ रखे जूट नहीं बोलेंगे इसलिए इसको रखा जाता है so ये था हमारा हिंदोिजम के बारे में सारे information I hope आपको काफी चीज़े समझ में आ गही होंगी Hinduism से related हमने बहुत सारी बाते कर ली Hinduism के main points क्या है they pray many god and goddesses their place of worship is temple they pray many god and goddesses they pray things which are related to nature they have many pilgrimage sites their holy book is Gita Ramayan and Mahabharat ये सारे चीज़े points आप लिख सकते है Hindus follow Hinduism their place of worship worship is temple they pray to they pray निवन आ आप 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 दे शो दिवोचिन बोसक्ते है they show devotion to many god and goddesses they show to many god and goddesses, they have many pilgrimage sites, they also pray to many things related to nature. such as they also pray to many things related to nature such as trees, rivers, mountains, etc. okay. their holy book here, number six, their holy books are, भागवत गीता, रामायन, महाभारत, नहीं, यह सारे पॉइंस हैं, हिंदुइजम से, जो में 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 पॉइंस हैं, डिसके तुमने बहुत कुछ किया, यह सारे में पॉइंस हैं, हिंदुइजम से रिलेटेड, ठीक है, नेक्स्ट जो हमारा वीडियो होगा, उसमें हम क्या करेंगे, we will talk about Islam, मुस्लिम रिलिजन की बात करेंगे, ठीक हिंदु फॉलो, हिंदुस फॉलो हिंदुइजम, लिज्ट की बात करेंगे, डाफलो, कि अधुस पॉलो, करेंगे श्रीजन की बात करेंगे, वोग बात करेंगे बात करेंगे, आज की विजु का यहीं पर बन करते हैं, जूएँ बिलिए पालु पॉलो, थांक यू